नमस्कार दोस्तों, तो भसीन जी ने कहा है कि टाटा स्टील में भयंकर गिरावट होगी, सौ रुपये के टारगेट एक दिन में अचीव होंगे, उससे नीचे जा सकता है और नीचे जा सकता है। देखिए, ऐसी बातें लोग करेंगे, आने वाले टाइम में और भी बातें होंगी इसके बारे में, बट जो न्यू बिजनेस इसने स्टार्ट किया है वो आपको लॉन्ग टर्म में इतना फ़ायदा देने वाला है जितना कोई और स्टॉक नहीं देगा। ये ध्यान रखिएगा टाटा स्टील का जो न्यू बिजनेस है। हाँ, इन्फो एज, और मैं मान सकता हूँ मदरसन में आपको ऊपर के टारगेट अचीव करा सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इन्फो एज जैसे ही जोमेटो की री रेटिंग होगी, इन्फो एज भी ऊपर की तरफ, मतलब नौकरी डॉट कॉम भी ऊपर की तरफ भागेगा ही भागेगा, वो ऑब्वियस सी बात है, इसमें कोई एक्सपर्ट व्यू नहीं चाहिए, ठीक है दोस्तों। और टाटा स्टील जो नए मटेरियल बिजनेस में सेटअप कर रहा है वो किस किस बिजनेस में काम कर रहा है, यह इससे आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्यों कह रहा हूँ मैं कि ये नया बिजनेस इनका एक ब्रेक थ्रू होगा, जिससे ये एक्चुअली में हायर पे आपको दो सौ रुपये के टारगेट तक भी अचीव, डबल पैसे भी कमा के दे सकता है आने वाले दो तीन साल में। क्यों कह रहा हूँ, देखिए रेलवे में काम आ रहा है, मेडिकल मटेरियल में वो डिवाइसेस में काम आ रहा है, और ऐसा ही नहीं है इसमें भी है, ईवी में भी काम आ रहा है, कार्बन एमिशन कम करने के लिए, सी ओ टू कम एमिशन करने के लिए, एविएशन में, ट्रांसपोर्ट में, आपकी मेट्रो रेल में, हाइपर लूप में, हर जगह ये की बिजनेस एक्चुअली में जो नया मटेरियल का बिजनेस है ये यूज़ होने वाला है टाटा स्टील का। तो ये बिजनेस बहुत ज़रूरी है। अभी ये दो हज़ार छब्बीस तक अगर मैं कहूँ तो इनका टारगेट है कि इसको सात सौ आठ सौ करोड़ का बिजनेस बना दिया जाए और दो हज़ार तीस में इसको कम से कम भी तीन से चार हज़ार करोड़ का बिजनेस बना दिया जाए। तो ये एक अलग से जो बिजनेस बनने वाला है टाटा स्टील में, ये बहुत प्रॉफिटेबल होने वाला है आने वाला टाइम में। इसमें प्रॉफिटेबिलिटी आपको चालीस परसेंट के अराउंड दिखेगा बेटा। तो यही कह रहा हूँ मैं, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है, अभी कोई कुछ भी बातें कर सकता है, तो लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हैं तो कोई जरूरत नहीं है।